हाइ स्टुडेंट्स वेलाकम टू अमाइल्ट टेकनिकल प्लाश्चिस आजके इस वीडियो में हम मुच्रो कंट्रोल के बारे में पड़ेंगे माइक्र कंट्रोलर्स यह एके टॉनिक डिवाइस है जो मुख्य तीन कंपोेनेंट्स से मिलकर बना होता है कर एक मतलब है कि मैक्रोकोन्ट्रोलर मैको प्रस्टेस्थर मेमोरी और कुछ पेरिफरल डिवेस्थ को सिंगल चिप इंटेग्रेट करके बनाया जाता है थिक तो के अ मेमोरी और इन्पूट और्पूट डिवासेज़ रिँपूट ओर्पूट इन्पूट फॉड्ड इन सब कु या बनता है मांको कंट्रोल इन्ट बनता है ठिक तो कॉम्पइट इन्टीग्रेटर शरकिट है जो इंब्रेट शिस्टम में बिषेस्ट ओपर संगे कि specific operations को govern करने के लिए design किया आता है कोई particular operation को particular task को complete करने के लिए ये design किया आता है macro controller या macro controller unit को robots में medical devices में mobiles में radio transfer receiver में welding machine में home appliances में इन सब चीजों में use किया आता है macro controller को site में new c भी लिख सकते हैं और macro controller unit को site में mcu लिखते हैं कहते हैं आता है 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 macro controller में input port की थ्रों हम instructions को input कराते हैं और जो processor में जाकर process होता है फिर output port से वो उसको हम output लेते हैं यानि कि process data को हम output port के थ्रों डिस्प्ले करते हैं यानि कि output लेते हैं आता है आता है micro controller की history की बात करते हैं जो वर्ल का first micro controller था उसका नाम था TMS 1802 NC कि 1971 में इन्वेंट किया गया था Gary Bonne द्वारा जो की Texas Instrument में एक engineer थे और यह क्या है calculator में implement किया गया था इसमें 6000 transistor यूज किये गये थे 6000 transistor यूज किये गये थे जिसका program memory जो था 3000 bits का था और data में वर यानि की रेम जो था 128 bits का program memory मतलब ROM read only memory जो था 3000 bits का था और RAM जो था 128 bits का था और Intel को दारा जो first micro controller develop किया गया वो था MCS 48 जो 1976 में इन्वेंट किया गा था जो 8 bit का था और 980 में further improve किया गया और इंप्रूब वर्जिन जो था ना इंटल MCS 51 ग्रूप का जो पापुलर micro controller है वो है Intel 8085 और basic micro controller में CPU होता है प्रोग्राम मेमोरी होती है जिसको हम ROM बोलते है read only memory होती है data memory जिसको हम RAM बोलते है random access memory होती है timer और counters होते है input output ports होते है i means input होता है वो मतलब output होता है input output ports होता है input port में input devices को attach करते है output port में output devices को attach करते है serial communication interface होता है इसमें DAC होता है digital to analog converter digital to analog converter होता है ADC होता है analog to digital converter होता है यानि कि digital signal को analog signal करने के लिए क्या होता है DAC होता है analog signal को digital signal करने क्या होता है ADC होता है आज की वीडियो में बस इतना ही next वीडियो में हम micro controller और macro process के बीच में क्या क्या difference होता है जब के बारे में जानेंगे झाले में झाले करने जाई झाले क्या प्रीबा झाले